बारे में हम बात करेंगे, वो पर्वत का नाम क्या है? अरावली पर्वत। ठीक, चलिए बात करें अरावली पर्वत के बारे में हम, तो अरावली पर्वत का विस्तार प्रारंभ होता है राजस्थान से। कहाँ से? राजस्थान। मेन पार्ट इसका राजस्थान में है, जबकि 80% भाग राजस्थान में ही इसका प्रारंभ होता है गुजरात, राजस्थान और राजस्थान के रास्ते होते हुए हरियाणा और हरियाणा के बाद ये दिल्ली। अगर मैं बात करूं अरावली पर्वत के बारे में, तो अरावली पर्वत का जो विस्तार हुआ वो भारत के गुजरात, राजस, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली में है, जिसका सर्वाधिक विस्तार अगर मैं बात करूं, सबसे अधिक जो विस्तार है वो कहाँ पे है? राजस्थान। ठीक, जबकि अरावली का सबसे कम जो विस्तार है वो सबसे कम विस्तार कहाँ पे है? दिल्ली। ठीक, अरावली पर्वत की उत्पत्ति 570 मिलियन वर्ष, 570 मिलियन वर्ष पहले हुई थी। ठीक, और हम इस काल को बोलते हैं प्री कैम्ब्रियन युग। इसकी उत्पत्ति किस युग में हुई थी? प्री कैम्ब्रियन। ठीक, और ये भारत का प्राचीन पर्वत तो है ही, भारत के प्राचीन पर्वत के साथ साथ ये विश्व का भी सबसे प्राचीन पर्वत है। ठीक, भारत का प्राचीन तो है ही, लेकिन विश्व का सबसे प्राचीन पर्वत, जिस पर्वत का नाम है अरावली। अगर अरावली पर्वत की बात करूं, अरावली का विस्तार इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक है। ठीक, अगर थोड़ा सा हम इसे जूम कर दे तो और बेहतर है। ठीक, तो मैं बात कर रहा था कि इसका विस्तार गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली में। इसके बीच की टोटल लंबाई, मतलब गुजरात से लेकर दिल्ली तक की टोटल जो लंबाई है, ये टोटल लेंथ है 800 किलोमीटर। टोटल लेंथ कितनी है इसके? 800 किलोमीटर अरावली पर्वत का विस्तार है। अरावली पर्वत एक अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। कौन से पर्वत का? अवशिष्ट। अवशिष्ट का अर्थ होता है कि वह पर्वत जिसका तापमान एवं दाब के कारण उसके आकार में क्या आ चुका हो, परिवर्तन। ठीक, अरावली पर्वत पहले एक वलित पर्वत का उदाहरण था जिसे हम मोड़दार पर्वत बोलते हैं। कौन सा पर्वत? लेकिन 570 मिलियन वर्ष से, ठीक, 570 मिलियन वर्ष से लगातार इस पर वर्षा हो रही है।
वायु का दबाव पड़ रहा है इस पे और साथ साथ तापमान, तो ये अपना आकार क्या कर दिया, परिवर्तित कर दिया। और वर्तमान समय में ये कौन सा पर्वत हो चुका है? अवशिष्ट। तो पूछेगा अरावली किस पर्वत का उदाहरण है? अवशिष्ट। अवशिष्ट का अर्थ होता है रूपांतरित, जिसके रूप में क्या हो चुका है? अंतर। इतना ही नहीं, इसी अरावली पर्वत पे एक पत्थर पाया जाता है, जिस पत्थर का नाम आप सब लोग जरूर सुने होंगे, मकराना पत्थर। कौन सा पत्थर? और ये मकराना पत्थर से क्या चीज की उत्पत्ति होती है? संगमरमर। मकराना पर्वत से किसकी उत्पत्ति होती है? संगमरमर। और आपको पता होगा कि संगमरमर जो है, ये संगमरमर एक रूपांतरित चट्टान का रूप होता है। किस चट्टान का? जब चूना पत्थर अपना रूप बदल दे तो उसी को हम क्या बोलते हैं? संगमरमर। ठीक। और इसी संगमरमर से भारत में तीन वास्तुकला का सर्वोच्च नमूना हमारे भारत में है। ठीक। अगर मैं बात करूं ये संगमरमर, मकराना का संगमरमर से ठीक विश्व प्रसिद्ध, भारत में विश्व प्रसिद्ध ताजमहल बना हुआ है। क्या बना हुआ है? ताजमहल। ठीक। उतना नहीं, ताजमहल के अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप नाम सुने होंगे विक्टोरिया पैलेस। कभी अगर विक्टोरिया पैलेस को आप देखिएगा नेट पे भी सर्च करके या सामने से भी देखिएगा तो विक्टोरिया पैलेस में भी सफेद संगमरमर का प्रयोग किया गया है। ठीक। तो एक एग्जाम में देखिए ताजमहल वाला वहां ऑप्शन नहीं था, तो पूछा था निम्नलिखित में से वह वास्तुकला जो राजस्थान के मकराना पत्थर से बना हुआ है, तो ताजमहल वाला क्वेश्चन बच्चों को रटा रहता है, वहां ताजमहल राइट आंसर नहीं था, वहां पे राइट आंसर था विक्टोरिया मेमोरियल। क्या आंसर था वहां पे?